हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। और बहुत सारे बच्चों का डिमांड था कि सर हमसे कुछ नहीं आ रहा है और हमको, अ, टाइटल कैसे बनाना है या समरी कैसे लिखना है, नोट Making क्या है, तो इस पर थोड़ा सा आप बनाइए। ये आपके पास पैसेज देके रखा है, ये भी आपके पास पैसेज है, इसमें एक क्वेश्चन देके रखा है, मेक, मेक ए नोट्स। यहाँ पर आप देखेंगे क्वेश्चन दिया है, make notes in point given heading and sub heading from the above passage using abbreviation and short contraction from the word where necessary, supply a suitable title also, write summary of the above passage in the 70 words. अब देखिएगा, पहले इस क्वेश्चन को आपको अच्छे तरीके से समझना है। बोल के रखा है कि आपको टाइटल देना है, इसके बाद आपको एक नोट Making करनी है, इसके बाद आपको समरी देनी है। टोटल आपका कितने अंक है प्यारे बच्चों, तो यहां पर आप देख सकते हैं 4 अंक का ये है और ये आपका 2 अंक का है, यानी टोटल 6 अंक का है। कितने अंक का? 6 अंक का। लेकिन जो एग्जाम में हो सकता है आपका 4 अंक ही पूछा जाए, क्योंकि अभी 4 अंक ही पूछा गया था। कितने अंक पूछा गया था? 4 अंक ही पूछा गया था। तो एनुअल एग्जाम में हो सकता है 4 अंक या 6 अंक। तो देखिएगा कैसे लिखना है। थोड़ा सा सबसे पहले आपको एक बार इसको पढ़ना है, ये पैसेज है, इसको एक बार पढ़ना है। इसको आपको एक बार पढ़ते समय कुछ ऐसे वर्ड्स आएंगे जो बार बार आएंगे, बार बार आएंगे। बार बार आने का मतलब ये हुआ कि जो बार बार आता है मतलब उसी चीज का ये पैसेज है। जैसे in the word have be made health and end in itself, we have forgotten that health is really of means enable a person to his work and does it well. A lot of modern medicine is, uh, concerned with promotion of good health. अब देखिए हेल्थ, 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 हर जगह आपको हेल्थ मिलेगा। और देखो ये भी हेल्थ, ये भी हेल्थ, तो ये हेल्थ ही मतलब हेल्थ। देखो पूरे यहाँ हेल्थ, हर जगह हेल्थ मिल रहा है, मतलब ये चीज तो हमको यहां पर क्लियर हो गया। आपको मैं इसलिए बता रहा हूं कि कम समय में आप सामरी कैसे लिख सकें। भैया आपके पास अब इतना तो है नहीं कि सारे सामरी आप पढ़ लो, आपको दिक्कत हो रही है, तो फिर आपको क्या करना है, इस पूरे पैसेज को एक बार अच्छे से एनालिसिस करना है। इसके बाद आपको ये मिलेगा कि कुछ ऐसे पॉइंट है जो बार-बार मिल रहे हैं, बार-बार मिल रहे हैं, मतलब वो बार-बार आ रहे हैं, अर्थात वही हमारे इस पैसेज का टाइटल होगा। तो आपका एक अंक क्लियर, टाइटल से एक अंक, फोकट में एक अंक। तो भैया हेल्थ के बारे में दिया है पूरा का पूरा, और हेल्थ को अच्छा बनाने के लिए कैसे कार्य करना चाहिए, तो आप लिख सकते हो हेल्थ एंड वर्क, यानी आपको कैसे कार्य करना। भैया पूरा वर्क के बारे में, इसको जब आप पूरा पढ़ोगे तो क्लियर हो जाएगा। तो हेल्थ एंड वर्क। अच्छा थोड़ा सा मैं एक चीज और बताता हूं, ये दूसरा आप देखेंगे, ये दूसरा पैसेज है। दूसरे पैसेज में आप देखो, यहां पर देखो ना जरा जरा, यहां पर कम्युनिकेशन दिया है, कम्युनिकेटिंग विथआउट आप स्पीच, स्पीच के बारे में दिया है। कम्युनिकेशन मतलब आदान प्रदान, हम आपसे बोल रहे हैं तो आपका हमारा कम्युनिकेशन क्या है, बहुत बार आप कम्युनिकेशन पाएंगे, ये देखो कम्युनिकेट है, फिर इसके पहले भी आपको मिल जाएगा, कहीं ना कहीं मिलेगा मेरे बच्चों। जैसे ये भी देखो कम्युनिकेशन है, समझ रहे ना। और आपको कई जगह मिलेगा, और इधर है तो ये पैसेज है, तो इसमें आप देखिए कम्युनिकेट वगैरह, कम्युनिकेशन बहुत कहने का मतलब। और यहाँ पर थोड़ा आपसे यदि अर्थ बन रहा तो ठीक है, नहीं बन रहा उसके लिए मैं बात कर रहा हूँ, यदि बन रहा है तो अच्छी बात है। थोड़ा सा यदि आप एक बार, अ, अच्छे से पढ़ेंगे कि बोलचाल के भाषा में किस प्रकार से हम कम्युनिकेशन सिस्टम लागू करते हैं, कम्युनिकेशन सिस्टम क्या है, तो इसमें जब आप पूरा पढ़ोगे प्यारे बच्चों थोड़ा समझ में आएगा। तो जब एक दो लाइन आप पढ़ोगे, जैसे all thought speech is the most advance form the communication, there are many way आप कम्युनिकेटिंग विदाउट यूजिंग स्पीच, मतलब कई प्र-, बिना, यहाँ पर देखिए विदाउट यूजिंग स्पीच, बिना स्पीच के अलावा भी कम्युनिकेशन सिस्टम के कई रास्ते हैं। स-, अ, यहाँ पर सिंगल्स हैं, अ, सिंग्स, सिंबल्स एंड गेस्टर है, अ, गेस्टर्स और may be found at every no culture that basic function of a signal to imping, uh, upon the environment in the such a way of attract attracts, uh, attention as for example the uh, dust, uh, dot, dots and, uh, यहाँ पर क्या लिखा है, डैशेस है ना, तो of a telegraph circuit coded, uh, to refer to speech. कुल मिलाकर के जो कम्युनिकेशन के टाइप देके रखा पूरा पूरा, मतलब हम एक दूसरे से बातचीत कर सकते हैं, तो कम्युनिकेशन में क्या-क्या यूज कर सकते हैं, कैसे क्या करना चाहिए, तो उसके बारे में दिया है। तो कम्युनिकेशन आपका एक मुख्य रूप से हो जाएगा आपका टाइटल, तो, अ, टाइप ऑफ कम्युनिकेशन। इतना क्लियर हो गया, यहां तक तो क्लियर हो गया। सामरी में दो अंक मिलता है, सामरी में दो अंक परफेक्ट होता है। अब आपको तो भैया जैसे ये देखिए पहले पैसेज के सामरी है, कोई समरी तो याद नहीं कर पाएगा, और आपका वर्ड पावर इतना मजबूत नहीं है कि आप पूरा कंप्लीट समरी कर पाओ। तो अब इस प्रकार में समरी आपको कैसे करना मैं आपको बता रहा हूं। जैसे आप पूरा पैसेज पढ़ो तो इतना थोड़ा देखिएगा, जैसे आपने पूरा पढ़ लिया, अब बोला है सत्तर वर्ड, सत्तर वर्ड मतलब सात लाइन। तो एक काम करो ना, जैसे मैंने लिखना शुरू किया यहां से अल्फाबेट से देखना, यहां तक लिख दिया, मान लीजिए हिल ना रियली मीन्स आप यहां तक, यहां तक लिख दिया, ठीक है। आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा कि मुझे क्या करना है, अच्छा यहां तक लिख दिए। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना, दो तीन लाइन छोड़ देना है, ठीक। फिर यहां से लिख दो many patient as well as many physical pay very little attention the health but is the, यहां तक थोड़ा सा लिख दो, यहां तक लिख दो। फिर आप कुछ छोड़ दो, बिल्कुल आप छोड़ दो। फिर आप, आपसे कुछ नहीं बन रहा है इसलिए मैं बात कर रहा हूं, यदि आपसे बन रहा है तो फिर इसका पूरा हिंदी लगाओ, हिंदी के बाद अपने आप ट्रांसलेट करो। सामरी का मतलब ये होता है, लेकिन आपसे कुछ नहीं बन रहा है। एनुअल एग्जाम में आप क्या कर रहे हैं, तो आपको बैठने ही नहीं रहना भैया, बैठे नहीं रहना है, आपको लिखते रहना है, आपको लिखते रहना, कुछ भी नहीं बन रहा है ना तो आपको लिखते रहना, खाली नहीं बैठना है, टाइम आपको एक्सपेंड नहीं करना है। इसके बाद आप फिर से दो तीन लाइन छोड़ दो, फिर आपको सात आठ लाइन लिखना है, फिर आप यहाँ पे कहीं पे देख लो, अल्फाबेट से ही शुरू होना चाहिए, नहीं हो रहा तो छोड़ दो भैया, अल्फाबेट से शुरू नहीं हो रहा है तो छोड़ दो, तो यहां से लिख दो एट टू मोस्ट रियल, यहाँ पे थोड़ा यहाँ पर खड़ी लाइन यहाँ तक लिख दो, फिर एक दो लाइन छोड़ दो, फिर आप शुरू कर दो अल्फाबेट से जहां से स्टार्ट हो, या कि मान लीजिए कहीं से भी, जैसे मान लो आ, ये पूरा चल रहा है, अल्फाबेट आपको नहीं मिल रहा है, तो फिर आप आगे भी देख सकते हो, या सात लाइन हो जाए तो सात लाइन लिख दो, ये सत्तर वर्ड बोला है तो सात लाइन, यदि एक सौ बीस वर्ड बोल गया तो बारह लाइन, इतना तो आपको लिखना ही पड़ेगा, इतना आपको लिखना ही पड़ेगा। तो बीच बीच के वर्ड्स आप छोड़ सकते हो, जरूर नहीं यहाँ तक लिख दिए, इसके बाद भी आप यहाँ से उठा लो थोड़ा सा, यहाँ न्यूज़पेपर तक लिख दो। तो कुल मिलाकर के सामरी ऐसे ही लिखा जाता है, मीनिंग गलत नहीं होना चाहिए, बस आप अपने हिसाब से लिख दो। तो सामरी में एक अंक आपका टाइटल हो गया और दो अंक आपका सामरी हो गया, तीन अंक आप फोकट में ले आए, ऐसे करोगे। देखो टाइटल आपको बार बार वो शब्द आएगा, वही टाइटल होता है, ठीक। इसके बाद आपको थोड़ा सा नोट Making करना पड़ता है। नोट Making में जैसे आपको थोड़ा समझना होता है कि किसके बारे में दिया है, तो हेल्थ के बारे में दिया है, तो पहले आप हेल्थ हेडिंग डाल दो और कुछ नहीं बनता है ना, कुछ नहीं बनता है, तो आप थोड़ा सा फिर से वही थोड़ा थोड़ा वर्ड लिख दो कि मान लीजिए in the world have a made health in the end health, इस, इसको भी आप पॉइंट करके लिख सकते हो ना, एक नंबर में इसको डाल दो, फिर आप दो नंबर में कर दो we have forgotten that health really means, इतना कर दो आप, जरूरी नहीं कि पूरा पूरा लिखो। फिर आप तीन नंबर में लिखो many patient as well as many physical पे, इतना कर दो, जरूरी पूरा वर्ड आप मत लिखो ना, आपको पॉइंट बाय पॉइंट बना लेना है कि हेल्थ के बारे में दो चार पॉइंट लिख देना है, फिर आपको कर देना है और इसमें कुछ दे के रखा होगा, जैसे मान लीजिए promotion of the good health, अपने हेल्थ के बारे में अच्छा करना तो क्या करना पड़ेगा, हेल्दी मैन कैसे होते हैं, तो यहाँ पर और भी आप तो कुल मिलाकर के जो आपका रिपोर्ट राइटिंग होता है, मतलब नोट्स Making जो होता है, उसमें आपको पॉइंट बना बना के कि तीन चार लाइन लिख देना है, कुछ नहीं बन रहा है ना, बस इतना कर देना, बस इतना कर देना। मैं कहता हूं कि भैया आपका छह में छह तो नहीं आएगा, छह में छह तो नहीं मिल पाएगा, ये तो मैं गारंटी कहता हूं, क्योंकि भैया आप उस तरह लिख नहीं पा रहे हो, लेकिन छह में चार अंक कोई काट भी नहीं सकता है, चार अंक मिलना है तो फोकट में चार अंक मिल जाएंगे, आपसे कुछ नहीं। ये ट्रिक है, ये ट्रिक है भैया कि आप टाइटल तो बेहतरीन कर लिए, आपका समरी बढ़िया, तीन अंक मिल गया, एक अंक आपको नोट Making को देना देना है, तो चार अंक आसानी से मिल जाएंगे। इस तरह से आपको करना है समरी और नोट Making में। कोई भी पैसेज होगा इस तरीके से करना है। अंतिम समय में रामबाण आपका साबित होगा। आप लोग बिल्कुल छोड़कर मत आना, छोड़कर किसी।